मैं यहाँ अभी इनके घर की सफाई कर रहा हूँ और आप देख पा रहे होंगे नीचे बॉटम में इनका रोमांस चल रहा है। DIY pond cleaning के सेकेंड एपिसोड में आपका स्वागत है। पहले एपिसोड में मैंने जिस तरीके से एक्वेरियम फिल्टर की मदद से अपने pond को साफ़ किया था तो उससे बहुत सारे लोगों ने मुझे शिकायत किया था कि ये तरीका गलत है, लेकिन फिर भी मैंने उस तरीके को कितना वो गलत है ये जानने के लिए मैंने पूरी रात भर एक्वेरियम फ़िल्टर को पानी के अंदर, pond के अंदर ही डालकर छोड़ दिया था। और सुबह मैं इसके रिजल्ट से बहुत ही ज़्यादा शॉक्ड था, क्योंकि इसने पानी को बहुत ही अच्छी तरीके से साफ़ किया था। पानी के अंदर जितना भी गंदगी था, जो फिशेज़ का वेस्ट था, उसको मैं इसने काफ़ी अच्छी तरह से अपने अंदर खींच लिया था। फिर सुबह मैंने इसको काफ़ी सावधानी से बाहर निकाला अपने pond से, इस ट्रे की मदद से, क्योंकि आप देख पा रहे होंगे ये काफ़ी ज़्यादा इसमें से जो गंदा पानी है वो बाहर निकल रहा था, तो मैंने इसकी मदद से इसको निकाला। फिर उसके बाद मैंने फ़िल्टर के स्पॉन्ज को चेक किया था, तो मैं रिजल्ट से काफ़ी ज़्यादा मैं हैरान था, क्योंकि इसने बहुत ही ज़्यादा गंदगी को सोख लिया था। आप जैसा कि देख पा रहे होंगे जो स्पॉन्ज है वो पूरा फिशेस के वेस्ट से और गंदगी से भरा हुआ है। जैसा मैं चाहता था वैसा ही इसने अच्छी तरह से काम किया है, लेकिन बहुत सारे लोगों का मुझसे ये शिकायत था कि आप एक्वेरियम फ़िल्टर को मत इस्तेमाल कीजिए, इसमें फिशेस की मछलियों के बच्चे फंस सकते हैं इसके स्पॉन्ज के अंदर। तो मैंने उसको चेक करने के लिए जो गंदा पानी है उसको इसी में रख रख कर छोड़ दिया कुछ देर के लिए। मैं देखना चाहता था कि जो इस गंदा पानी इसमें क्या मछली के बच्चे फंसे हैं या नहीं। जब तक वो गंदा पानी शांत हो रहा था तो मैंने तब तक सोचा कि क्यों ना अपने इस pond को और भी अच्छी तरह से साफ़ किया जाए। जो गंदा पानी है मैंने उसको सबसे पहले बाहर निकाला। इस तरीके से मैंने सोचा कि क्यों ना इसको साफ़ किया जाए। सबसे पहले जो गंदा पानी है उसको मैंने बाहर निकाला। आप देख पा रहे होंगे पानी बहुत ज़्यादा हरा हो गया है, तो पानी का रंग तो वो फ़िल्टर साफ़ नहीं कर सकता था। तो मैंने जो गंदा पानी है उसको इस बाल्टी में निकाला काफ़ी सावधानी से और मछलियों को बचा बचा कर मैंने ये काम किया। इसके बाद सारा गंदा पानी मैंने अपने गमलों के अंदर डाल दिया, लेकिन मैंने डायरेक्ट पानी को नहीं डाला। छन्नी की मदद से मैंने पानी को पहले छाना। कहीं अगर फिशेज मछलियों के बच्चे इसमें होंगे तो वो इस छन्नी के छन्नी से छन जाएंगे और जो पानी होगा बस वही गमलों में जाएगा। लेकिन छन्नी से छानने पर भी मुझे इस पानी के अंदर, इस छन्नी के अंदर कोई भी मछली का बच्चा नहीं मिला। तो मैं दोबारा अपने pond को साफ़ करने चला आया और दोबारा मैंने पानी को और भरा पाइप से। जो साफ़ पानी है उसको अपने मैंने pond के अंदर भरा। फिर जैसे ही पानी का लेवल बढ़ा और गंदगी पानी में दोबारा घुलने लगा तो मैंने उस पानी को भी दोबारा बाल्टी के अंदर निकाला। और जब पूरा pond अच्छी तरह से साफ़ हो गया तो मैंने साफ़ पानी को दोबारा पाइप से भर दिया, पूरा pond को फिल कर दिया। और क्या आपकी नज़र में ये तरीका सही है जिससे मैंने अभी अपने pond को साफ़ किया है? और जो गंदा पानी था उसको मैंने छन्नी से छान कर जब गमलों के अंदर डाला तो मुझे छन्नी के अंदर तीन मछलियों के बच्चे मिले, तो मैंने उनको दोबारा से pond के अंदर शिफ्ट कर दिया। इसके बाद जो फिल्टर से गंदा पानी निकला था मैंने सोचा कि उसको भी चेक किया जाए, कहीं उसके अंदर कोई मछली का बच्चा है तो नहीं। तो मैंने उसको चेक किया तो अभी भी मुझे कोई भी मछली का बच्चा नहीं दिखा और पानी अभी भी फ़िलहाल बहुत ज़्यादा गंदा था, जो गंदगी था वो पानी में तैर रहा था। तो मैंने कुछ देर और इसे वैसे ही छोड़ दिया और मैं अपने pond को दोबारा से चेक करने आ गया। तो यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे जो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बच्चे को डाला था, fish के बच्चे को डाला था, वो आप देख पा रहे होंगे वो यहाँ पे तैर रहा है। और बाकी मछलियों को भी आप क्लियरली देख पा रहे होंगे। जैसे मैंने पौधे को हटाया तो सारी मछलियाँ नीचे बॉटम में बैठी हुई थी। अभी क्योंकि ये पानी चेंज हुआ है, साफ़ हुआ है, तो इनको इस पानी में एडजस्ट होने में थोड़ा समय लगेगा, तो इसीलिए अभी फ़िलहाल ये नीचे बैठी हुई हैं। लेकिन जो बच्चे हैं उनको बड़ों की तरह बैठने का मन नहीं कर रहा है, वो आप देख पा रहे होंगे इधर उधर पूरा pond के अंदर घूम रहे हैं। ये मुझे काफ़ी खुश भी लग रहे हैं इस साफ पानी के अंदर और इस नए जगह पर आकर। DIY pond की सफाई में इसके अंदर जो वाटर प्लांट है उसकी काफ़ी सारी पत्तियाँ टूट गई थी। ये हॉर्नवोर्ट पौधा है, इसकी काफ़ी सारी पत्तियाँ टूट गई थी सफाई के अंदर, तो मैंने छन्नी से जितनी भी टूटी हुई पत्तियाँ थी उनको मैंने छाना और उनको पानी से बाहर निकाला, क्योंकि ये पानी के अंदर बाद में गलने लगेंगी और पानी का रंग ख़राब करेंगी। मैं यहाँ अभी इनके घर की सफाई कर रहा हूँ और आप देख पा रहे होंगे नीचे बॉटम में इनका रोमांस चल रहा है। एक दो घंटे के बाद जब ये गंदा पानी शांत हुआ तो मैंने देखा कि एक छोटा मछली का बच्चा इसमें फंसा हुआ था, तो मैंने उसको बाहर निकाला और उसको दोबारा से उसके साफ सुथरे घर में उसको छोड़ दिया। इस एक मछली के बच्चे के अलावा मुझे कोई और दूसरा मछली का बच्चा या कोई दूसरी मछली फिल्टर के स्पॉन्ज के अंदर फंसी हुई नहीं दिखी, ना ही उसके गंदे पानी में। लेक-, लेकिन मैंने जिस तरीके से पानी को निकाल निकाल कर साफ़ किया था तो उससे तीन मछली के बच्चे बाहर आ गए थे, तो मैंने उनको भी शिफ्ट कर दिया दोबारा इस pond के अंदर। और ये अभी आप जो क्लिप देख रहे हैं ये शाम का समय है। मैंने सुबह में ये सारा काम किया था और उसके बाद मैं चला गया था मार्केट और वहाँ से मैंने aquarium heater खरीदा, क्योंकि सर्दियों का मौसम शुरू हो गया है और सर्दियों के मौसम में अगर आप अपने pond के अंदर हीटर नहीं लगाएंगे तो मछलियों के बच्चे मर सकते हैं और बड़ी मछलियाँ भी सुस्त हो जाती हैं पानी ठंडा होने के कारण और कई बार वो भी मर जाती हैं। लेकिन अभी फ़िलहाल सभी मछलियाँ और बच्चे खुश हैं क्योंकि सुबह में दोपहर तक यहाँ पर धूप आया था, लेकिन जैसे जैसे रात होगा पानी और भी ठंडा होता जाएगा। दो दिनों से ये मेरा pond इस जगह पे है, मैं इसका सफाई कर रहा था और इस बीच मैंने इसके अंदर हीटर नहीं लगाया था, तो अभी मैं इसके अंदर हीटर लगाने वाला हूँ। मेरा पुराना हीटर ख़राब हो गया था तो मैंने नया हीटर अपने लोकल एक्वेरियम शॉप से ख़रीदा। अगर आपको ये हीटर अगर आपके शहर में मिल जा रहा है तो अच्छा है, नहीं तो मैं अमेज़ॉन का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से इस हीटर को खरीद सकते हैं। ये 50 वाट का हीटर है, आर एस कंपनी का। अंदर से ये कुछ ऐसा दिखता है, अंदर से ये पूरा इसका जो बॉडी होता है वो ग्लास का होता है और ऊपर नीचे प्लास्टिक लगाया हुआ होता है और ये इस तरह का सक्शन भी दिया जाता है एक्वेरियम के ग्लास पे चिपकाने के लिए, लेकिन इसका इस pond में कोई काम नहीं है। ये प्लास्टिक के ऊपर ज़्यादा देर तक नहीं चिपक पाता है। इसका वायर भी काफ़ी अच्छा है, जो पूरा वायर है आपको एक भी जगह पे कट नहीं दिखेगा, वो पूरा सील है। जो प्लग लगाया हुआ है वहाँ पे भी प्लास्टिक अच्छी तरह से उस प्लास्टिक से उसको सील किया हुआ है, क्योंकि अगर इसके अंदर ज़रा भी पानी लीक करके जाएगा तो पूरे pond के अंदर करंट फैल जाएगा, जिससे आपकी मछलियाँ मर सकती हैं। सबसे पहले तो आपको हीटर को पानी के अंदर डालना है, उसके बाद ही इसको स्टार्ट करना है। आप इसको स्टार्ट करके अगर पानी में डालेंगे तो इस पर क्रैक पड़ सकता है, जिसके बाद आपका हीटर किसी काम का नहीं रहेगा। तो सबसे पहले आप इसको पानी के अंदर डालिए, उसके बाद ही इसको ऑन कीजिए। तो मैंने इसको सबसे पहले पानी के अंदर डाला, जितना नीचे जा सकता है आप तार को नीचे उतना कर सकते हैं। आप घबराइएगा नहीं, वायर के ऊपर मोटा प्लास्टिक होता है तो करंट पानी में नहीं आने वाला है। इसके बाद आपको इसको प्लग से ऑन कर देना है। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मैंने सस्ता जुगाड़ लगाया है और इसी जगह पे मैंने इसको लगाकर छोड़ दिया। और आपको बार-बार पानी के अंदर हाथ डालकर और बार-बार स्विच ऑन ऑफ नहीं करना है टेम्परेचर को मेंटेन करने के लिए, क्योंकि ये हीटर ऑटोमेटिक होता है।
आप इसमें टेम्परेचर सेट भी कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पर आपको एक छोटा सा एलईडी बल्ब भी दिखेगा। यहाँ से आपको पता चल जाएगा कि इसमें करंट जा रहा है या नहीं। और आपने जितना हीटर का टेम्परेचर सेट किया उतना पानी का टेम्परेचर भी हो जाता है, तो ये बल्ब भी ऑटोमेटिक बंद हो जाता है। इसके ऊपर आपको टेम्परेचर सेट करने के लिए डायल भी दिख जाएगा। आप जो ये पतला प्लास्टिक दिख रहे हैं ऊपर निकला हुआ है, ये एक तरह से बटन है। इसको अगर आप घुमाएंगे तो उसके नीचे यहाँ पर आप ग्लास में देख पा रहे होंगे 28-30 डिग्री इस तरह टेम्परेचर लिखा हुआ है। आपको 28 डिग्री पे उसको सेट करके छोड़ देना। ये पहले से ही 28 पे सेट था तो मैंने उसको छेड़छाड़ नहीं किया, वैसे का वैसे ही छोड़ दिया। और मैं आपको जो इसके अंदर का छोटा वाला बल्ब बता रहा था जिससे आपको पता चलेगा इसमें करंट जा रहा है या नहीं, वो दिन के समय आपको हो सके उतना अच्छे से नहीं दिख पाएगा ज़्यादा रोशनी और धूप के कारण। लेकिन जैसे ही शाम होगा आपको वो बल्ब क्लियरली जलता हुआ दिख जाएगा। तो आप शाम का इंतजार कीजिए। अगर आपको लग रहा है आपका हीटर काम नहीं कर रहा है तो, या फिर आप हाथ डालकर हीटर को टच करके भी छू कर भी देख सकते हैं। अगर हीटर गर्म हो रहा है तो मतलब कि वो काम कर रहा है। इसके बाद मैंने अपनी मछलियों को खाना दिया, नॉर्मल खाना नहीं दिया क्योंकि मैं आजकल अपनी मछलियों को पानी के अंदर खाना फुला कर दे रहा हूँ। इस, इस तरीके से खाना देने का फ़ायदा बहुत सारा है। मैंने इसके बारे में अपने Shorts Channel के ऊपर बताया है। मैंने एक नया Shorts का चैनल ओपन किया है जहाँ पर मैं मछलियों से रिलेटेड, गार्डनिंग से रिलेटेड आप जो सवाल पूछते हैं कमेंट्स में, उसका जवाब मैं उस चैनल पर देता हूं। तो आप उस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे मैंने प्लेट के अंदर सबसे पहले मैंने इस fish फूड को फुला लिया और उसके बाद मैंने थोड़ा सा मेडिसिन इसके अंदर डाला। थोड़ा सा मेडिसिन इसलिए क्योंकि 2 से 3 दिनों तक मेरी मछलियाँ काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस में थी, तो उनको मैं ये मेडिसिन वाला खाना खिलाना चाहता हूँ जिससे उनका अंदर का जो हेल्थ है जो जितना भी वो ठीक हो जाएगा। ये एक जनरल मेडिसिन है जो कि आपको एक्वेरियम शॉप के ऊपर जहाँ से आप मछलियाँ खरीदेंगे वहाँ पे आपको मिल जाएगा। वैसे तो इसका कोई फेमस ब्रांड मैं यूज़ नहीं करता हूँ, जो लोकली मिल जाता है मैं उसी को इस्तेमाल करता हूँ। इसका 3-4 ड्रॉप मैंने fish फूड के अंदर डाला और उसको पानी में अच्छी तरह से मिला दिया और इसके बाद आपको कुछ मिनटों के लिए 5 से 10 मिनट के लिए इसको ऐसे ही छोड़ देना है। इस बीच जो fish फूड है वो इस मेडिसिन को, इस दवा को एब्जॉर्ब कर लेगा, सोख लेगा अपने अंदर। 5 मिनट से ज़्यादा हो गया है और अब ये मेडिसिन वाला fish फूड मैं अपनी मछलियों को खिलाने वाला हूँ। आप सोच रहे होंगे कि मेडिसिन इसमें लग गया है तो अब मछलियाँ खाएंगी नहीं, लेकिन आप देखिएगा मेरी मछलियाँ कितनी जल्दी इसे खाने वाली हैं। यहाँ पर आप देख रहे होंगे देते ही जो बच्चा था एक मछली का वो उसने खाना शुरू कर दिया और जैसे ही नीचे बाकी दूसरी मछलियों को पता चला तो वो भी आकर आप देख पा रहे होंगे उन्होंने भी खाना शुरू कर दिया। अब आप देख पा रहे होंगे मेरी मछलियों ने मुझसे डरना कम कर दिया है। अब ये मेरे सामने भी आकर fish फूड खा रही हैं, अपना खाना खा रही हैं, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। यहाँ पर अब मछलियों का पूरा झुंड ही आ गया। इसी तरीके से मैंने कई बार अपनी मछलियों को खाना खिलाया। और यहाँ तक इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। आपको ये सेकंड पार्ट कैसा लगा fish pond क्लीनिंग का और हीटर लगाने का, हीटर के बारे में मैंने आपको काफ़ी सारा इन्फॉर्मेशन दिया और fish pond को क्लीन करके भी आपको दिखाया। आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसके साथ साथ मछलियों से रिलेटेड, गार्डनिंग से रिलेटेड, पेड़ पौधों से रिलेटेड Videos देखने के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाले नोटिफिकेशन बेल पर भी क्लिक कर दीजिए, ताकि जब भी मैं मछलियों से जुड़ी हुई कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो आप वो सबसे पहले देख पाएँ। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Okay bye.